अरे दोस्तों आज मैं आपको कुरोसी से फुलावर बनाना बताहूंगी लड़ियों वाला लावर को आपके प्रकाप टकार भी चलोल सब्सक्रावा ऐसदाच उसके लगाते पर तो अवितक में आपको पलावर बनाना शिकारी नुग यह में आपको पलावर बनाना बतारी नुग यह में आपको एक लंबी चैन बनाओंगी यह में इतनी लंबी चैन बना लिया है मैंने 35 चैन बनाई हुई है अब इसके बाद के करेंगे हम कि हम यह हमारी यह फर्स्ट चैन जो दिखाय दे रही है इसमें हम सिंगल क्रोसिया बनाएंगे एक वार सिंगल क्रोसिया बना लिया फिर इसी में से फिर एक वार सिंगल क्रोसिया बना लिया और फिर इसी में से एक वार और सिंगल क्रोसिया बना लिया यह हमने एक ही चैन में से तीन वार सिंगल क्रोसिया बना लिया और फिर इसी में से एक वार और सिंगल क्रोसिया बन अब हम आगे वाली चैन में इससे नेक्स्ट वाली चैन में हम फिर से तीन वार सिंगल क्रोसिया बनाएंगे एक वार सिंगल क्रोसी हो गया दो वार सिंगल क्रोसी हो गया और ये तीन वार सिंगल क्रोसी हो गया हमने हर चैन में तीन बार जो है सिंगल क्रोशी करते जाने है यह ऐसे हमने हर चैन में तीन बार सिंगल क्रोशी करना है यह मैं आपको नीचे तक करके बताती हूं यह हमारा जो है ऐसे लंबी चैन का फ्लावर बन गया है जो हमने हर एक चैन में तीन तीन बार सिंगल क्रोशी बनाए तो यह से जो हमारा फ्लावर बन के त्यार हो गया है अब हम दूसरे कलर से बनाएंगे तो इसमें हम जो वाइट कलर ले रहे हैं हम इसमें से एसे अपिर इसकी वही उतनी हमने चैन बनानी है तो थाटीफाइब चैन मिनाएंगे यह जो फिन्ने थाटी फाइब चैन बना लिए वाइट कलर से अब फिर इसमें हरे चैन में मैं क्या करूंगी इन तीन बार जोए सिंगल क्रोशिया बनाओंगे एट दो तीन अब इस तीन बनाने के आगे वाली चैन में फिस तीन सिंगल क्रोशिया बनाओंगे एट दो सिंगल क्लोशिय बनाओंगीं धो कि एसे ही आधे वाले चैन में में सिंगल क्रोश !! होगी और फिर έसे ही मैं यहाँ इस नं vida is यह त्यद्म में आखे श्यत्कि चैन तो आप ये फ्लावर जो है कैप में पॉम पॉम की जगा उपर ये लगा सकते हैं तो बहुत ही संदर लगेगे आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना